एक महला को चाकू गोद कर माल डालने की घटना का आज पुलिस ने उद्वेधन करते हुए एक अप्राधी को ग्रिप्टार किया है गोद तलब हो कि नो मई को संधिया में मोजाहिदपूर थाना छे तरंतर गत उल्टा पुल के नीचे एक अग्यात महला को चाकू से अग्यात व्यक्तों के दुवारा मार कर जक्षमी कर दिया गया था इलाज के लिए मायगंज अस्पताल ले जानने के करम में रास्ते में ही उसकी मिर्टी हो गई थी इस संबन में प्लिस अवर निरीक्षक मौहन कुमार सिंग मोजाहिदपूर थाना के इस्वालिखित वयान के आधार मोजाहिदपूर थाना में केस दर्ज किया गया था कांड के उद्वेदन में वर्य पुलिस अधिक्चक आनंद कुमार के निदेश पर SIT की टीम का गठन किया गया गठी टीम के द्वारा कांड का सफल उद्वेदन करते वे एक देशी कटा 6 जिंदा कार्तुस और 2,56,325 रुप्या सहीद एक अपराद कर्मिक की गरप्तारी की गई जिसने इस घटना को सुविकारा है वारे पुलीस आधिक्चक द्वारा कांड के निदेशन दान में अपनी देलेरी और पुलीस को सहता पहुचाने में सहयोग करने को लेकर एक स्वतंतर साक्षी को 15 अगस्त के अफसर पर प्रिश्कित किया जाएगा उस महीला जो स्वतंतर साक्षी का जो बयान था उसके आधार पर वे बता रही थी कि तडपते हुए महीला सिरफ एक ही चीज बोल रही थी कि हमको बचालो हमको हमारा भैसूर मार दिया परिवार वाले थे उन लोगों से बातचीत की और पूरा इस कांड के अंदर जितने भी लोग सनलिप थे उनसे जानकारी हमने प्राप्त की और हमने फिर फाइनली एक जो उसका भैसूर है फुचो मंडल उसको गिरफतार कर लिया गया स्राबनी मेला को सफल बनाने के लिए भागलपूर समार नाले इस्ति समिक्षा भवन में दूसरी बैठक का आयुजन किया गया जिसमें विभाग से आवंटन मांगने की परक्रिया कई विभागों के तहर टेंडर निकालने की परक्रिया से लेकर कच्छी कावरिया पत को अ सब्सक्राइब कामरियों के ठहरने की विवस्था को लेकर वारता की गई सलक पानी बिजली सोचाले साफाई आदि संबंदित विभागों को कारी योजना के साथ बैठक में बुलाया गया वहीं इस बैठक में अधिकारियों से रिपोर्ट ली गई बैठक के दौरान एडि सब्सक्राइब किया थे तो एक उसका उन्हों पालन आज मंगा गया उन्हों क्या क्या तैयारी है विभाग से आवंटन मांगने की परकिरिया है कि अवंटन के लावा टेंडर अगरा निकाला जाता है उसकी जो है हम लोग समिछा की विहार सरकार के सिक्षा विवाग के रा जाना ध्यापक इसके लिए पहल करें अगर समय रहते विद्याले में चात्रों के उपस्तिति में सुधार नहीं हुआ तो दोनों के उपर कली करवाई की जाएगी सिक्षिकों से उन्होंने साप साप कहा कि सरकार द्वारस सही परकार की सुविदा उपलब्द कराने के परन्तु निरेक्षन के दौरान मात 30 से 40 35 चात्रों की उपस्तिती अलग अलग विद्यालियों में मिली यह काफी चिंता जनक है अभी तो हम लोग घुमे हैं विभाग का आदेश है कि और चक्रिक्षन करना है कि उपस्तिती ठीक थी बच्चे पुसाग में देखे गए और बच्चे लोग के पास कुछ किताब भी मिली है मंगलवार को हम गार्ड के अभी यार्थी जिलादीकारी से मिलने पहुचे वहीं जिलादीकारी ने एडियम के पास उने भेज दिया और एडियम ने कहा हाई कोट से जो आदेश आया है उसमें आप लोगों की नियुक्ति का प्रावधान नहीं है इस बात को लेकर अभी यार्थी काफी अक्रोसित हो गए और उनने फिर से हाई कोट में केश करने की बात कही वहीं प्रदर्शन कारियों ने कहा कि हम लोग लगातारी एक साल से प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन हमारी बाते नहीं सुनी जा रही है जबकि 2011 में या बहाली निकली थी अब हम लोगों का उम्रे भी खत्म हो गया आखिर अब हम लोग क्या करेंगे हम लोग चुप बैठने वाले में नहीं है हम लोग फिर से हाई कोट में केश दाखिल करेंगे परदर्शन में भागलपूर के अलावे कहलगाओं नुगच्या गोराडी जैसे कही जगाओं के लोग मुझूद थे हम लोग 2011 विग्यापन में होमगाट का कट्टी कटाए हुए थे तो हम लोग फिजिकल, मेडिकल हर चीज में पास हैं मामला बरारी थाना चेतर के समीप सबजी मंडिका है जहां तेज रब्तार ओनियंतित वाहन ने स्कुल से लोट रहे एक चात्र को टकर मार दी इस घटना में बच्चा गंभीर रूप से घायल हो गिया घायल बच्चे की पहचान बरारी निवासी विकास सिंग का 16 वर्ष से पुत्र राजवीर रोसन बताया जा रहा है मामले को लेकर घायल चात्र के भाई सूरस सिंग ने बताया कि रोज की भांती राजवीर बरारी इसकुल प्लाही करने गया था इस दोरान तेज रफ्तार से आ रहे है बाईक सवार ने राजवीर को टकर मार दी जिससे वो अचे थोकर गिर गया वहीं मामले के जानकारी मिलते ही घायल राजवीर के परिजन फोरन मौके पर पहुचे और आनन फानन में बच्चे को इलाज के लिए माया गज अस्पताल में भर्ती कराया जहां चिक्त्सकों के दुबारा इलाज किया जा रहा है वहीं चात को टोकर मारने वाले यूबक पास के ही रने वाले हैं जिनने घायल के परिजनों ने बंदी बना लिया है सुल्तान गंज के अजगैवी नाधाम में हर साल जेष्ट मा के सुकल पक्ष की दस्मी तिथी को मा गंगा की पुजार्चना की जाती है इस तिथी को गंगा दसारा या गंगा अफ्तरन भी कहा जाता है ऐसी मानता है कि इस दिन गंगा अशनान करने से मनुच के सारे पाप धूल जाते हैं इसी दिन मा गंगा का पृथ्वी पर अफ्तरन हुआ था इसी को लेकर आज सुल्तानगंच के उत्तरवाहिन गंगा गहाट पर अजारों की संख्या में सरदालू पहुचे और गंगा अशनान कर पुजार्चना की कहा जाता है कि गंगा दसारा के दिन असनान दान क्या विशेश मत होता है हिंदु मानता के अनुसार गंगा दसारा के दिन गंगा नदी में असनान करने से जीवन में आरे समस्याएं दूर हो जाती है इस दिन दस चीजों के दान को बहुत ही महत्पुर माना जाता है बतादे की गंगा दसारा के दिन जल, अन, वस्त, फल, पुजन, स्रिंगार, घी, नमक, सकर और स्वर्न का दान करना बहुत ही सुब और फलदाई माना जाता है भागीरत रिशी जो है जो बग्वती गंगा को लिखे आई ची आए चे आजी के दिन आए ची भागलपुर के कचरी चोग पर टोटो इरिक्षा चालक और यात्री हवाई अड़ा का रहने वाला रोशन कुमार से जमकर तुटु में में हुवी या हाई वोल्टेज ड्रामा भागलपुर के समरनाले इस्थित कचरी चोग पर हुई वही हवाई अड़ा का रहने वाला रोशन कुमार ने बताया कि मैं नागरमल मॉल से कचरी चोग बिजली बिल जमां करने आया नागरमल मॉल के कचरी चोग तक का भाला 10 रुपया होता है मैंने 20 रुपय का नोट दिया लेकिन इरिक्सा वाले ने मात्र 5 रुपय ही लोटाए जब मैंने 5 रुपय और वापस मांगा तो इरिक्सा चालक आग बबुला हो गया और मेरे से काफी तूतू मेमे करने लगा इरिक्सा चालक ने कहा भाला 15 रुपय ही लेने होंगे इस बात को लेकर दोनों में काफी भश भी और रहता पाई भी भी आग बबुला होकर इरिक्सा चालक यात्री के कपले तक भाल डाला बात इतनी बल गई कि या बात गचरी चोग पर खड़े यातायात इस्पेक्टर के पास चली गई उन्होंने दोनों को समझा भुजा कर किसी तरह सांथ किया एक बार फीर पुलीस की कार चली पर सवाल खड़े हो रहे हैं एक महला ने परवत्ता पुलीस पर मारपिट करने का अरोप लगाया है बताया जा रहा है कि परवत्ता थाना छेतर के गोनर चक में दो पक्षों के बीच किसी बात को लेकर विवाद हुआ वहीं एक पक्ष के द्वारा पुलीस को घटना की जानकारी दी गई मौके पर पहुची परवत्ता पुलीस ने महला समेत मासुम बच्चे के साथ मारपिट किया जिसका वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है पुलीस की पिटाई से 14 वर से कुंदन कुमार घायल हो गया जिसका इलाज अनुमंडल अस्पताल में चल रहा है वही महला नंदनी देवी को भी आंसिक रूप से चोट आई है जानकारी के मुताबिक प्रवत्ता थाने की गस्ति टीम को घटना की जानकारी मिलने के बाद घटना स्टल पर जांच के लिए पहुची थी लेकिन पुलीस ने एक तरफा करवाई की जिसका विरोद करने पर महला और बच्चे को दरुगा सहाब पिर दिये